हेलो दोस्तों, नमस्ते। My universe tarot में आप सबका स्वागत करती हूँ। My soul family, my viewers, my subscribers, God bless you. आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आज का भी जो मैं वीडियो लेकर आई हूँ, ये वीडियो जो है मैं यहाँ देखना चाहती हूँ कि आपके पर्सन जो भी हो, मेल हो फीमेल हो, अगर आपसे वो बातचीत नहीं करते हैं, जब आप लोग के बीच फाइटिंग होती है, नो कांटेक्ट सिचुएशन होती है, तो ये पर्सन अगर आपको स्टॉक करते हैं और वो क्या सोचते हैं? अगर वो स्टॉक करते हैं, आपको स्पाई करते हैं, तो वो क्या सोचते हैं? तो मैं यहाँ देखना चाहूँगी कि अगर वो आपसे बात नहीं करते हैं, आप लोग में फाइटिंग झगड़े होते हैं, नो कांटेक्ट सिचुएशन होती है, या एक दूसरे को ब्लॉक कर देते हो, तो यहाँ पे देखना चाहूँगी क्या ये पर्सन के मन में क्या कुछ चलता है और वो आपको स्टॉक करते हैं। तो चलिए रिलैक्स हो जाइए। कलेक्टिव रीडिंग है और सारे साइन के लोग देख सकते हैं, मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सबके लिए है। कलेक्टिव लेवल पर एंजल्स प्लीज गाइड करें। व्यूवर्स के पार्टनर्स व्यूवर्स से जब बातचीत बंद करते हैं, झगड़े फाइटिंग होती है, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन होती है, तो क्या व्यूवर्स के पार्टनर उनको स्टॉक करते हैं? स्टॉक करते हैं तो क्या महसूस करते हैं? Relax relax, angels please guide करें, वो क्या महसूस करते हैं? अगर बातचीत नहीं होती है व्यूवर्स से तो व्यूवर्स के पार्टनर्स क्या महसूस करते हैं? क्या वो स्टॉक करते हैं? एंजल्स प्लीज गाइड करें, क्या वो स्टॉक करते हैं तो क्या फील करते हैं? नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन अगर है, फोर सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है। ओ माय गॉड, यहाँ पे six of cups, five of cups. अगर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है तो भाई सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, ठीक है। क्या बात है, क्या बात है। Page of wands, new beginning. देखिए आपके पर्सन क्या करना चाहते हैं। अगर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है जिनकी, तो क्या वो स्टॉक करते हैं, आपके बारे में क्या सोचते हैं? यहाँ पे एक कार्ड नेगेटिव है जो कि आपसे रिलेटेड ही है, रिग्रेट फील करते हैं। मतलब बाकी जो भी बातें हैं वो सीरियसली आपको प्यार करते हैं और आपसे दूर ये रह नहीं सकते हैं, पैशनेट फील करते हैं, उदासी है, परेशानी है, क्या बात है।
एस ऑफ सोर्ड्स है, बॉटम the deck से खुश नहीं है, छुप छुप कर नजर रखना, बंधा हुआ फील करना, और बहुत ज़्यादा आपको ये प्यार करते हैं। यहाँ मैं नहीं बोलूँगी कि यहाँ प्यार करते ही नहीं कि कार्ड्स आप सारे देख रहे हो, ठीक है, सारे कार्ड्स हैं जो पॉजिटिव हैं, लेकिन आपको लेकर वो कहीं ना कहीं उन्हें अफसोस होता है, रिग्रेट फील होता है। देखिए यहाँ पे एरिस, लियो एंड सैजिटेरियस की एनर्जी है, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो, ठीक है, जो स्ट्रॉन्ग साइन है वो है Aries, Leo and Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, Libra, Aquarius, Gemini. ये यहाँ पे साइन है, बट साइन पे ना जाए, ठीक है। प्यार के इमोशंस को समझे और एनर्जी को समझे। देखिए अगर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है और आपके पार्टनर आपके बारे में क्या सोचते स्टॉक करते हैं, तो देखिए डियर, यहाँ पे आपके पार्टनर आपसे अगर किसी तरह की फाइटिंग, झगड़े, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन होती है तो आपके पर्सन को बहुत दुख होता है, ठीक है। देखा जाए आपके पार्टनर लगातार आपके बारे में सोचते हैं कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, ठीक है। अगर उन्होंने कुछ ऐसा वैसा कर दिया तो ये सोचते हैं कि मुझे मनाना चाहिए था या फिर मुझे मना लेना चाहिए। वो लगातार आपके बारे में सोचते हैं और काफ़ी आपके बारे में ऐसी भी बातें सोचते हैं जो कमिटमेंट से रिलेटेड है। शायद आप लोग के बीच में कुछ इशू ऐसे भी है कि या आपके पार्टनर और आप में कमिटमेंट को लेकर बातचीत बंद होती है, या फिर कोई यहाँ कमिटेड है या आप या आपके पर्सन, वो भी एक इशू है जो स्ट्रॉन्ग डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। थोड़ा सा ये कंफ्यूज रहते हैं क्योंकि इन्हें अभी और रिश्ते को गहरे से सोचना है, गहराई से सोचना है, ठीक है, एक दूसरे के बारे में जानना है। क्योंकि आपके पार्टनर जो भी सोचते हैं, इनमें यहाँ जो भी नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन भी है, कोई ऐसी कार्ड नहीं है कि जो निगेटिव है आपको लेकर। लेकिन इस पर्सन के अंदर आपके लिए ट्रू इंटेंशन, डीप इमोशंस जो है वो ट्रू है और ट्रुथ है कि वो आपसे प्यार करते हैं। क्योंकि सिक्स ऑफ वॉन्ड्स है, एस ऑफ कप्स है। इस रिश्ते में उन्हें विक्ट्री चाहिए, सक्सेस चाहिए और आपका साथ चाहिए। वो आपके लिए काफ़ी पैशनेट फील करते हैं। लेकिन फोर ऑफ कप्स ये कह रहा है कि कभी-कभी ये उदास हो जाते हैं कि शायद वो आपको समझ नहीं पा रहे हैं, या फिर हो सकता है कि वो बात करे तो आप उन्हें रिजेक्ट कर दोगे, इग्नोर कर दोगे, अटेंशन नहीं दोगे। फोर ऑफ कप्स के लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन है, बट यहाँ पे स्ट्रॉन्ग एनर्जी है कि आपके पर्सन हर वक्त न्यू बिगिनिंग के बारे में चाहते हैं, हमेशा आपकी तरफ कॉल मैसेज करना चाहते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे माफ़ी मांगना चाहते हैं।
तो यहाँ पे सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है, ठीक है। जहाँ इनकी बातचीत बंद होती है तो ये आपके बारे में दोस्तों से, अपने कज़न से या फिर अदर फ्रेंड से ये आपके बारे में जानकारी लेते रहते हैं, ठीक है। और अपने रिश्ते के बारे में वो किसी से अपने दिल की बात शेयर भी करते हैं कि आपको वो कैसे मनाएं। तो उन्होंने आपको सताया हो, इग्नोर किया हो या आपको किसी तरह से इग्नोर भी किया हो, बट करने के बाद जो भी इनके लाइफ में ऑब्स्टिकल आते हैं आप देख सकते हो, ये तब भी आपको ऑफर करने की कोशिश करते रहते हैं। और इन्हें इस बात का रिग्रेट है कि इनको ऐसा नहीं कहना चाहिए था, इन्हें ऐसे वर्ड का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए था, आपका दिल नहीं दुखाना चाहिए था। लेकिन इस पर्सन की एनर्जी में देखिए कि ये न्यू बिगिनिंग चाहते हैं, ऑफर करना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, ठीक है। थोड़ी उदासी है कि शायद आप उनको नहीं समझ रहे हो या उनको रिजेक्ट कर रहे हो, लेकिन रही बात कमिटमेंट की, मैरिज की, तो ये उस पर काम जरूर करेंगे क्योंकि सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, ये सक्सेस और विक्ट्री को बताता है। तो कुछ भी हो, जैसे भी हो, आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं और सच पूछिए तो ये न्यू बिगिनिंग भी चाहते हैं। जो नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है तो ये पर्सन आपको स्टॉक भी करते हैं, प्यार भी करते हैं, रिश्ते पे काम भी करना चाहते हैं और बहुत स्ट्रांग है कि ये न्यू बिगिनिंग भी चाहते हैं। Ace of swords, ace of cups, ace of wands. यहाँ पे देखिए आपके पार्टनर इस रिश्ते में सक्सेस और विक्ट्री चाहते हैं और आपसे बात करना चाहते हैं। तो मुझे लग रहा है ये पर्सन लगातार आपको स्टॉक तो कर रहे हैं कि वो आपसे बात करे, कॉल मैसेज करे या डायरेक्ट आपसे मिले या फिर वो आपसे माफ़ी मांगे। लेकिन वो चाह तो रहे माफ़ी मांगना, लेकिन फोर ऑफ कप से थोड़ी उदासी, थोड़ी परेशानी मुझे दिख रही है। लेकिन कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि अगर वो फिर से आपसे बात करेंगे तो उन्हें जवाब देना होगा। वो जवाब क्या देना होगा? कमिटमेंट। अगर आप लोग में कमिटमेंट इशू है तो वो कहीं ना कहीं इस बात को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूज है कि ये आपके सामने आएंगे तो आप कुछ ना कुछ सवाल करोगे, जो सवाल करोगे तो उसका जवाब ये क्या देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ सारे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके पार्टनर आपसे प्यार करते हैं, आपके लिए पैशनेट हैं, इस रिश्ते में उन्हें विक्ट्री चाहिए, इस एनर्जी में बहुत प्यार है, बहुत रोमांस है, वो चाहिए, न्यू बिगिनिंग चाहिए, सक्सेस भी चाहिए, ऑफर भी करना चाह रहे हैं, आपसे बातचीत भी करना चाह रहे हैं, कमिटमेंट को लेकर सोच रहे हैं, लेकिन वो आपको कैसे समझाएं और कैसे मनाएं इस बारे में ये जरूर सोच रहे हैं। लेकिन हो सकता है कि इन्होंने, अगर उन्होंने वादा नहीं पूरा किया है या आपको दुख दिया है या फिर आपका दिल तोड़ा है, या ये किसी बात को लेकर वो मुकर गए हैं, तो ये पर्सन को ये चीज़ का दुख है और इनको ऐसा नहीं करना चाहिए था। इन्हें ऐसा लग रहा है, बार बार ये सोच रहे हैं कि इन्हें माफ़ी मांग लेना चाहिए, ठीक है। लेकिन फिर भी इन्हें लग रहा है कि शायद आप नहीं मानोगे, इन्हें रिजेक्ट कर दोगे, क्योंकि ये ऑफर की एनर्जी है। लेकिन करे तो क्या करें, थोड़ा ये कंफ्यूज जरूर है। बाकी सारे कार्ड्स पॉजिटिव आए हैं, जहां प्यार में, रिश्ते में सच्चाई है, रोमांस है और कमिटमेंट भी है। तो ये कमिटमेंट आपको जरूर देंगे। उससे पहले ये रिश्ते को सुलझाएंगे, बात करेंगे, आपको ऑफर करेंगे, न्यू बिगिनिंग करेंगे। थोड़ा आपके साथ प्यार है, रोमांस भी है, विक्ट्री भी है, ऑफर भी है और पैशनेट एनर्जी भी है। तो आपके पार्टनर अगर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में है तो आपको स्टॉक भी कर रहे हैं और आपसे प्यार भी करते हैं। यहाँ पे ये सच्चाई है, कोई नेगेटिव कार्ड नहीं है, सिर्फ दो कार्ड है जो मायूसी, फाइव ऑफ कप्स और फोर ऑफ कप्स, ये मायूसी, उदासी और परेशानी को दिखा रहा है कि उन्होंने आपके साथ ऐसा क्यों किया, ठीक है। तो ये है आपके पार्टनर की Feelings नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन वालों की, वो आपको स्टॉक कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए, कलेक्टिव रीडिंग है और ये एनर्जी आपसे रेजोनेट होती है तो क्लेम कीजिए, रिसीव कीजिए, ग्रैटिट्यूड शो कीजिए और प्रेयर प्रार्थना जरूर कीजिए। वीडियो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much, God bless you.